अस्सलाम वालेकुम। हर रोज़ की तरह आज भी मेरे किचन में बहुत मज़ेदार सी एक रेसिपी बनने लगी है और रेसिपी भी चिकन की। और ऐसा चिकन मैं आपको आज बनाना सिखाऊंगी कि जिसको इंशाल्लाह आप ट्राई करेंगे तो आप अपनी उंगलियां चाट जाएंगे। तो चलें फिर फटाफट से हम इसको स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाफ़ के जी आपने चिकन लेना है, इसको स्क्वायर शेप में आपने इसकी कटिंग कर लेनी है। इस तरह से बोनलेस आपने चिकन लेना है। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे वन टीस्पून पिसी हुई सफ़ेद मिर्च, वन टीस्पून ही आपने अदरक का पाउडर, वन टीस्पून लहसुन का पाउडर और साथ में नमक आपने अपने टेस्ट के हिसाब से लेना है। पेपरिका पाउडर भी टू टीस्पून शामिल करेंगे इसमें। और उसके बाद हम इसमें सबसे अहम चीज़ डालेंगे बेसन। बेसन आपने वन टेबलस्पून भर कर लेना है। उसके बाद इन तमाम ड्राई स्पाइसेस को हमने चिकन के साथ पहले ऐसे ही मिक्स कर लेना है। जब इस तमाम चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं उसके बाद आपने इसमें वन टेबलस्पून डालना है सिरका और वन टेबलस्पून ही चिली सॉस। इन दोनों चीज़ों के साथ आपने अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये बैटर एक लिक्विडी सा फॉर्म बन जाएगा और चिकन को अच्छी तरह मैरिनेट कर देगा। इसको हमने 10 से 15 मिनट मैरिनेट करना है। तीन आपने बड़े साइज़ के आलू लेने हैं। आलूओं का साइज़ थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए। फिर आपने इसके इस तरह से थिन से स्लाइसेस कर लेने हैं और उसके बाद ये देखें तमाम स्लाइसेस हो चुके हैं। आपने इस इस तरह ऊपर नीचे कर कर तकरीबन छः से सात स्लाइस रख लेने हैं और छुरी की मदद से बिल्कुल बारीक बारीक इसकी कटिंग करनी है। सबसे अहम पार्ट इसकी कटिंग का ही है। ये देखें, ये इस तरह से आपने बिल्कुल बारीक कटिंग करके ये तमाम आलू इस तरह से तैयार कर लेने हैं। उसके बाद आपने थ्री टेबलस्पून भरकर मैदा इसमें शामिल करना है और थ्री टेबलस्पून ही आपने इसमें बेसन का लेना है। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और चैनल का विज़िट करना भी। वन टीस्पून आपने इसमें काली मिर्च शामिल करेंगे। वन टीस्पून ही आपने इसमें लहसुन पाउडर और अदरक का पाउडर शामिल करना है और इसके बाद पेपरिका पाउडर, पेपरिका पाउडर आपने टू टीस्पून लेना है और नमक जितना भी आपके टेस्ट के हिसाब से। अब इन तमाम चीज़ों को आपने अच्छे से मिक्स कर लेना है और उसके बाद आपने थोड़ा थोड़ा पानी शामिल करना है और इसका एक लिक्विडी सा फॉर्म टेक्सचर तैयार कर लेना है। ज़्यादा लिक्विडी नहीं बनाना, बल्कि बिल्कुल मुनासिब सा गाढ़ा सा हमने इसका मिक्सचर तैयार करना है इस तरह से।
बहुत मज़े की और यमी सी रेसिपी बनने वाली है जो आज से पहले आपने कभी ट्राई नहीं की होगी। ये देखें, ये तमाम आलू इस तरह मिक्स हो गए हैं। अब आपने इसका थोड़ा सा बैटर इस तरह हाथ पर लेना है और इसके दरमियान में आपने चिकन रखना है जो हमने मैरिनेट पहले ही किया था। थोड़े से आलू का मिक्सचर इसके ऊपर और इस तरह आपने गोल सा कोफ्ता नुमा ये बना लेना है। ऑयल को मैंने पहले ही गरम कर लिया था, लेकिन बहुत मुनासिब गरम किया है, ज़्यादा आपने गरम नहीं करना। और बहुत हल्की आंच पर तकरीबन आपने इसको सात मिनट एक साइड से फ्राई करना है और उसके बाद हम इसकी साइड चेंज कर देंगे। बिल्कुल लाइट सा गोल्डन कलर आना चाहिए, ज़्यादा डार्क कलर बिल्कुल भी नहीं करना। और ये मज़ेदार से आपके लच्छा pakora बिल्कुल तैयार है। चिकन की ऐसी रेसिपी इंशाल्लाह आपने पहले कभी ट्राई नहीं की होगी और ये आपने ट्राई करके मुझे कमेंट में ज़रूर बताना है।